हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? चलिए, मैं आज 22 जून 2020 का करंट अफेयर लेके आया हूँ आपके सामने। चलिए डिस्कस करते हैं। कह रहा है, किस केंद्रीय मंत्री ने दावा किया है कि गालवन वैली में खूनी झड़प के दौरान चीन के 40 से ज़्यादा जवान मारे गए और भारत ने भी चीनी सैनिकों को पकड़ा था, ठीक है? तो ये दावा जो किया है आपके वीके सिंह ने किया है। वीके सिंह आप जानते हैं पूर्व आर्मी चीफ थे वीके सिंह, अभी केंद्र सरकार में मंत्री हैं। तो उन्होंने दावा किया है कि गालवन घाटी में जो डिस्प्यूट हुआ ना, उसमें हमसे ज़्यादा नुकसान चीन को हुआ है। ठीक हो गई बात। चलिए मैं आपको गालवन घाटी दिखाता हूँ, आप आ जाइए मेरे साथ। देख लीजिए, ये एलएसी है, लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल, और लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल के पास यही है आपकी गालवन घाटी जहाँ पर क्लैश हुआ है। ये देख सकते हैं, ये अक्साई चीन है, ध्यान से देखिएगा। ये सियाचिन का इलाका हमारे में आता है, ठीक बात है। ये वाला हिस्सा, ये वो हिस्सा है जो चाइना को पाकिस्तान ने दे रखा है। ठीक हो गई बात। तो आप देख सकते हैं ये गालवन घाटी है जहां पर क्लैश हुआ था। ठीक हो गई बात। ये लद्दाख हो गया, लिखा भी है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ठीक हो गई बात। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं, आज ये मेरे साथ। कह रहा है आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को अब किस संस्थान का चेयरमैन बनाया गया है? तो देख लीजिए, आरबीआई के पूर्व गवर्नर को अब राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान का चेयरमैन बनाया गया है। ठीक हो गई बात। इसकी फुल फॉर्म होगी इंग्लिश में National Institute of Public Finance and Policy. इसकी फुल फॉर्म होगी National Institute of Public Finance and Policy. ठीक हो गई बात, आप देख सकते हैं। तो इसके जो अध्यक्ष बने हैं, ये क्या काम है इसका एनआईपीएफपी का? देखिए, ये वित्त मंत्रालय के, पूर्व योजना आयोग के और कई राज्य सरकारों के आ, का मिला जुला एक उपक्रम है। उपक्रम क्या है? एक बॉडी है जो एक एडवाइजरी बॉडी है जो गवर्नमेंट को आर्थिक सलाह देती है अपनी पॉलिसीज के बारे में। तो एक गैर सरकारी एक संस्थान है, सरकारी पहचान है इसकी, गैर सरकारी पहचान है जो गवर्नमेंट को इकोनॉमिक सेक्शन में है, बिल्कुल एडवाइस करता है। तो इसके जो अध्यक्ष बन गए हैं, अब बन गए हैं आपके उर्जित पटेल। ठीक बात है। उर्जित पटेल से पहले कौन थे? विजय केलकर की जगह बने हैं उर्जित पटेल। ठीक हो गई बात। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं। कह रहा कोरोना वायरस के कारण इस बार तीन मुख्यमंत्रियों की सहमति से धार्मिक यात्रा को प्रतिबंधित कर दिया गया। कौन सी धार्मिक यात्रा है? देखिए, कावड़ यात्रा को प्रतिबंधित कर दिया गया है। आप जानते हैं उत्तराखंड प्लस यूपी प्लस हरियाणा, इन तीनों राज्यों के मुख्यमंत्री ने मिलकर ये निर्णय लिया है कि इस बार कोरोना के चलते कावड़ यात्रा को नहीं चलाया जाएगा। ठीक हो गई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? यानी वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? यही तो है क्वेश्चन। तो ये मनाया गया आपका 21 जून को। इस बार की हाइड्रोग्राफ दिवस की थीम क्या थी? हाइड्रोग्राफ की थीम थी हाइड्रोग्राफी नेबलिंग ऑटोनोमस ऑटोनोमस जगह नहीं है टेक्नोलॉजीज। ठीक हो गई बात। इसका मतलब क्या है? हाइड्रोग्राफी जो है एनेबलिंग मतलब समर्थ बना रही है, ऑटोनोमस मतलब स्वयं स्वतः ही ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी के बढ़ावा देने में हाइड्रोग्राफी बहुत सहायता कर रही है। इस बार की थीम थी 21 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक हो गई बात। 2005 से हम इसे मना रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय जल सर्वेक्षण संगठन है एक, उसके द्वारा डिक्लेयर्ड है ये, 2005 से मनाया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं। कह रहा बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली, बिल्कुल ठीक बात है। और फुटबॉल खिलाड़ी सुनील छेत्री को किस कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो जेएसडब्ल्यू एक कंपनी है, सीमेंट की कंपनी है जेएसडब्ल्यू, उसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सौरव गांगुली और सुनील छेत्री। ठीक है, इंडियन कंपनी है ये। ये क्या करेंगे, इसके सीमेंट का प्रमोट करेंगे। ठीक है, इंडियन कंपनी है, तो ऐसा मत सोचिएगा विदेशी कंपनी है। तो सौरव गांगुली और सुनील छेत्री के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं। क्या कह रहा, बीपीआर विट्ठल का निधन हो गया, बिल्कुल ठीक बात है। वो किस पद क्या थे वो? देखिए वो अर्थशास्त्री थे, 1950 बैच के आईएएस थे, जिनका निधन हो गया है अभी, ठीक बात है। चलिए विभिन्न पदों पर रहे हैं वो। नेक्स्ट कह रहा फादर्स डे कब मनाया जाता है? ठीक बात है, फादर्स डे जून के तीसरे रविवार को मनाया जाता है। इस बार 21 जून को मनाया गया। ठीक है, कल था फादर्स डे, आप जानते हैं, ग्रहण भी था कल। चलिए नेक्स्ट कह रहा सरकारी कंपनी बेवको ने बिग बास्केट और किस कंपनी को बंगाल में शराब की होम डिलीवरी देने की मंजूरी दे दी है? तो बेवको ने बेवको ने जो ये अनुमति दी है वो है अमेजन को दी है। आप कहेंगे बेवको क्या है, पहले तो आपको बेवको समझना चाहिए। देखिए बीईवी का मतलब है बेवरीज और सीओ का मतलब है कंपनी। ये एक पश्चिम बंगाल की सरकारी कंपनी है जिसने कहा है कि बिग बास्केट और आपकी जो अमेजन है वो होम डिलीवरी करेंगी शराब की बंगाल में। ठीक है, बंगाल में होम डिलीवरी के लिए ये साइन हुए हैं। ठीक हो गई बात, बेवको कंपनी के साथ हुए हैं साइन। बेवको ने बिग बास्केट और अमेजन को ये दी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं मैं।
कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी है जो डेढ़ सौ अरब डॉलर के बाज़ार पूंजीकरण के साथ भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई? Reliance industry limited I R I L, जिसके मालिक कौन है? जिसके मालिक हैं मुकेश अंबानी। ठीक है, पहली बार कोई कंपनी डेढ़ सौ अरब डॉलर के बाज़ार पूंजीकरण के साथ देश की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। चलिए नेक्स्ट, ट्राई की रिपोर्ट के मुताबिक मई 2020 में इंटरनेट स्पीड के मामले में नंबर वन कंपनी कौन सी रही है? तो नंबर वन रही है रिलायंस जियो। देखिए रिलायंस जियो की स्पीड बताई गई है डाउन बीस एमबीपीएस के साथ नंबर वन रही है, जबकि 7.9 एमबीपीएस के साथ एयरटेल की स्पीड रही है। ठीक है, तो नंबर वन कंपनी रही है। ट्राई ने ये जारी किया है। ठीक हो गई बात। एक पेपर में ट्राई की स्थापना पूछी हुई थी, तो जरा आप ट्राई की स्थापना देखिएगा। रेगुलेटरी कंपनी है, टेलीकॉम को रेगुलेट करती है। पेपर में पूछा हुआ था उत्तराखंड में ही, तो आपको चेक करना चाहिए ट्राई की स्टैब्लिश कब हुई थी। चलिए नेक्स्ट, कह रहा चीन की मोटर कंपनी है जिसका नाम है जी डब्ल्यू एम। बिल्कुल ठीक बात है। महाराष्ट्र सरकार के बीच कितने रुपए का साइन हुआ था? सौ करोड़ डॉलर का साइन हुआ। देखिए तो कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, पहले मैं जी डब्ल्यू एम को देख लीजिए। जी का मतलब है जर्नल, डब्ल्यू का मतलब है वॉल और एम का मतलब है मोटर्स। ठीक बात है। ये क्या करती है? ये गाड़ी बनाने वाली कंपनी है। ये तालेगांव, तालेगांव जगह है महाराष्ट्र में, वहाँ पर अपना एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बना रही थी, हब बना रही थी। लेकिन अभी कह रहे हैं कि जो गालवान वैली में टेंशन हुई है उसके बाद इस पर शायद अभी महाराष्ट्र सरकार ने फ्रीज कर दिया है इसका जो इन्वेस्टमेंट है। ठीक है, तो ये चाइनीज कंपनी थी जिसका नाम था जनरल वॉल मोटर्स, तालेगांव महाराष्ट्र में इन्वेस्ट कर रही थी। पैसे वैसे याद करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक बात है। चलिए नेक्स्ट, कह रहा कार खरीदने के लिए 100% लोन उपलब्ध कराने वाला मारुति सुजुकी ने किसके साथ? देखिए करूर वैश्य बैंक है, इसके साथ ये हुआ है कि आपको ऑन रोड कार मिलेगी विद लोन 100%, आपको कुछ भी नहीं देना, कोई डाउन पेमेंट नहीं देनी है आपको, और आपको ऑन रोड कार मिलेगी। आप जस्ट आइए, लोन सैंक्शन हो गया तो आप कार लेकर जाइए, आपको और कुछ नहीं देना है। ठीक हो गई बात, आप जस्ट कार लेकर जाइए। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं। कह रहा है इनमें से किसने हाल ही में भारत की चलती फिरती लैब आई लैब की शुरुआत की है? बिल्कुल ठीक बात है, आई लैब की शुरुआत किसने की है? तो स्वास्थ्य मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन है। डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा आई लैब, आई लैब का वो क्या है? ये इन्फेक्शियस डिजीज डायग्नोज करने वाली लैब है। इसका मतलब क्या है? ऐसी बीमारियाँ जो फैलती हैं, इन्फेक्शन फैलता है, उनको डायग्नोज करने के लिए एक लैब बनाई गई है, चलती फिरती लैब है, गाड़ी में है। ये गाँव के दूर दराज के इलाकों में पहुंचाई जाएगी, जहाँ पर आज तक सुविधाएँ नहीं है, और ये टेस्ट करेगी, कोरोना का भी टेस्ट करेगी, इसके अलावा टीबी, एचआईवी, एलिसा, ये सारे के सारे टेस्ट करेगी। ठीक हो गई बात। इसके लिए शुरुआत की गई है आई लैब। ठीक हो गई बात। चलिए अब यहाँ पे ना मुझे एक चीज देखनी चाहिए जो मैं आपको बताता हूँ। आप आजकल जान रहे होंगे कोरोना वायरस चल रहा है, तो कोरोना वायरस का जो टेस्टिंग हो रही है, टेस्टिंग उसके लिए कौन सा टेस्ट होता है? देखिए एक टेस्ट होता है R T P C R. आप यहाँ एक फोटो भी देख रहे होंगे, कौन है ये व्यक्ति जिसकी मैंने फोटो लगा दी है। ठीक है, मैं यहाँ पे फोटो अटैच की है जानबूझ के। और दूसरा टेस्ट कौन सा होता है? दूसरा टेस्ट होता है रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट। ठीक हो गई बात। देखिए कोरोना के लिए ये दो टेस्ट चल रहे हैं आजकल। मैं अब आपको बहुत तसल्ली से समझाऊँगा, आप समझ लीजिएगा, कोई आपसे पूछे क्या हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए। देखिए सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक, R T P C R. देखिए हम जानते हैं कोविड नाइन्टीन जो है वो सार्स फैमिली का वायरस है। ठीक है, सार्स फैमिली का वायरस है। ठीक हो गई बात, नंबर एक बात। नंबर दो बात दूसरी जो आपको जाननी चाहिए, आ, corona virus is a retrovirus. क्या कहा मैंने? रेट्रोवायरस। अब आप समझे, कोरोना वायरस को मैंने रेट्रोवायरस कहा, इसका क्या मतलब है? चलिए मैं बताता हूं। देखिए आपकी बॉडी में एक होता है डीएनए, इस तरह से आप जानते हैं डबल हेलिक्स मॉडल होता है डीएनए का, और एक होता है आरएनए। आरएनए का देखिए सिंगल होता है, इस तरह से सिंगल मॉडल होता है। देखिए तो ये है आपका डीएनए की स्ट्रक्चर और ये होती है आपकी आरएनए की स्ट्रक्चर। ठीक है, बीच में ये ऐसे ऐसे लगा दीजिए और यहाँ भी लगा दीजिए, ये आरएनए की स्ट्रक्चर है। अब मुझे दोनों चीजें बतानी है क्या होता है, आपको ये समझना चाहिए। चलिए देखिए मैंने आपको बताया कि DNA, corona is the retrovirus, number एक बात बताई मैंने आपको। दूसरा मैंने आपको डीएनए का, डीएनए का मतलब डबल हेलिक्स, डबल हेलिक्स होता है ना, न्यूक्लिक एसिड होता है, और आरएनए क्या होता है, राइबो, राइबोक्सिक न्यूक्लिक एसिड होता है, आप जानते ही है ना। तो मुझे उससे कुछ नहीं लेना। ये होता है डाइऑक्सी और ये होता है राइबो, ठीक बात है। तो मैं अब बात कर रहा हूं डीएनए आरएनए की, आप देखिए मेरा कंसेप्ट समझिए मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको, फिर हम चलते हैं आगे। देखिए मैंने बताया कि जो रेट्रोवायरस होता है, तो रेट्रोवायरस किसे कहते हैं? देखिए जिसमें भी आपकी अनुवांशिक कोडिंग, देखिए आप अनुवांशिक कोडिंग होती है, यानी कि हमारे जीन होते हैं, जीन एक तो होते हैं डीएनए में और एक होते हैं आरएनए में। जिसमें भी जीन जो है यानी अनुवांशिक पदार्थ आरएनए होगा उसे ही रेट्रोवायरस बोलते हैं। सामान्यतः डीएनए में अनुवांशिक पदार्थ होते हैं, लेकिन जिसमें भी अनुवांशिक पदार्थ आरएनए होगा उस वायरस को रेट्रोवायरस बोलेंगे। एक बात पूरी हो गई। चलिए देखिए, अब जो ये बंदा है ना, इस बंदे का आप पहले नाम बताइए क्या है। देखिए मैं बता देता हूँ, ये बंदे की फोटो मैंने लगाई है, इसका नाम है कैरी मुलिस है इनका नाम। क्या है ये? इन्होंने पीसीआर की खोज की थी। क्या किए थे? पीसीआर। पीसीआर को समझिए, पी से होता है पॉलीमर, सी से होता है चेन और आर से होता है रिएक्शन। अगर इनकी खोज ना होती तो आज हम कोरोना को पहचान भी ना पाते। आप कहते कैसे? मैं अब आपको बताता हूं। देखिए, मैंने आपको कहा कि जो अनुवांशिक पदार्थ होता है वो डीएनए होता है, ठीक है। और डीएनए की, मान लीजिए आपकी बॉडी से डीएनए निकाला गया, फिर इसका करते हैं पीसीआर। पीसीआर का मतलब पॉलीमर चेन रिएक्शन। एक डीएनए से कई सारे डीएनए बना दिए जाएंगे, कई सारी डीएनए की कॉपी बना दी जाएगी। ठीक हो गई बात, बहुत सारी डीएनए की कॉपी बना दी। मान लीजिए आपका डीएनए लिया गया और वो वायरल इन्फेक्टेड था, यानी कि आपको कोरोना के लक्षण आए थे, तो लैब में क्या करेंगे, डीएनए लेकर के उसकी पीसीआर कॉपियां बनाएंगे खूब सारी। फिर इन सबको चेक करेंगे कि हाँ इसमें भी कोरोना के लक्षण है, इसमें भी कोरोना के लक्षण है, इसमें भी कोरोना के लक्षण है, इसमें भी, इसमें भी। तब कहते हैं कि yes, this is a confirm case कि व्यक्ति जो है कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। ठीक हो गई बात, नंबर एक बात। अब क्या है, हो क्या रहा है हमारे साथ, हम देखते हैं। अब मैंने आपको बताया जो हमारा कोरोना है उसमें अनुवांशिक पदार्थ क्या है, उसमें अनुवांशिक पदार्थ आरएनए है। ठीक बात है। तो हम बात कर रहे थे कि देखिए एक शब्द आएगा जिसका नाम होता है ट्रांसक्रिप्शन। ठीक हो गई बात। और अगर मैं इसे लिख दूं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, मैंने दो शब्द लिखे हैं यहां पे, एक ट्रांसक्रिप्शन और एक रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है? ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है आप डीएनए से आरएनए की सिंथेसिस कर रहे हैं, आरएनए प्राप्त बना रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ठीक है। लेकिन अब मैंने आपको बताया कोरोना में डीएनए है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे उसमें, उसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करेंगे। क्या करेंगे कोरोना के लिए? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। इसमें क्या करेंगे, इसमें हम, हम हमें पता है कोरोना में आरएनए है अनुवांशिक पदार्थ, तो आरएनए से क्या बनाएंगे, डीएनए बनाएंगे। ठीक है। फिर इस डीएनए का पीसीआर करेंगे, पॉलीमर चेन रिएक्शन, और इससे कई सारे डीएनए वन, डीएनए टू, कई सारे डीएनए की कॉपी बनाएंगे। फिर उसमें सब में अगर कोरोना के लक्ष्य, कोरोना वायरस पाया जाता है, तब क्या कहेगी लैब, कहेगी कि आप कंफर्म्ड कोरोना वायरस इन्फेक्टेड हैं। तो आप समझ गए what is R T P C R. अब देखिए टेस्ट का नाम क्या था, टेस्ट का नाम था आर सी R T P C R R का मतलब था रिवर्स, टी का मतलब था ट्रांसक्रिप्शन, पी का मतलब था पॉलीमर, सी का मतलब था चेन और आर का मतलब था रिएक्शन। तो आपने देखा भी होगा जब भी कोरोना का सैंपल लेते हैं तो कहाँ से नाक के नीचे से लेते हैं या फिर गले में से ले रहे थे, आपने देखा भी होगा। तो इसलिए यहाँ से सैंपल लिए जाते हैं, डीएनए के सैंपल लिए जाते हैं व्यक्ति के, उसमें कोरोना वायरस आरएनए होता है, उसे डीएनए में कन्वर्ट करते हैं, that is R T reverse transcription. फिर उसकी कई सारी कॉपी बनाते हैं, that is polymer chain reaction. और तब हम बताते हैं अगर सब में इंफेक्शन होता है तो हम कहते हैं व्यक्ति कंफर्म्ड क्या होता है, कंफर्म्ड कोरोना इन्फेक्टेड है। आप समझ गए होंगे, मैं आशा करता हूँ। मैंने आपको शॉर्ट में और संक्षिप्त में सारा सार समझाने की कोशिश की है। देखिए इस टेस्ट की कमी क्या है, एक तो महँगा है ये और इसमें दो से तीन दिन लग रहे हैं रिपोर्ट में। आप सरकार की आलोचना कर रहे कि सरकार ज्यादा टेस्ट नहीं कर पा रही, ज्यादा टेस्ट नहीं कर पा रही। अरे भाई ये प्रोसेस ही इतना लंबा है, सरकार करे क्या? अगर मान लो कंफर्म नहीं होगा तो कैसे आप किसी का इलाज कर पाएगी? तो इसीलिए सरकार ने लॉकडाउन करा था कि इतने हमारे पास किट भी अवेलेबल होगी और हमारे पास सारे संसाधन होंगे, इतने लोगों को एक जगह सेटल करके रोक करके स्प्रेड होने से रोका जाए, इसलिए लॉकडाउन किया गया था। चलिए अब मैं दूसरी चीज पे आता हूं। दूसरे टेस्ट का नाम क्या है? दूसरे टेस्ट का नाम है रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट। ठीक है, एक और टेस्ट है उसकी बात कर लेते हैं। देखिए होता क्या है, एंटीबॉडी, व्यक्ति की ना हमारे शरीर में एंटीबॉडी बनती है। एंटीबॉडी क्या करती है, हमारे शरीर में बाहर से कोई भी कुछ आएगा, बाहर से क्या आएगा, एंटीजन आते हैं। हमारी बॉडी में, बॉडी का जो अपना घर का आदमी है उसका नाम एंटीबॉडी है और जो बाहर से घुसते हैं उन्हें एंटीजन। शरीर में कोई भी एंटीजन प्रवेश करेगा, अगर वो हमारे लिए इन्फेक्टेड है तो हमारा बॉडी जो है एंटीबॉडी बनाने लगेगी, यानी उससे लड़ने के लिए। तो हमारी बॉडी में कैसे एंटीबॉडी बन रहे हैं, एक तो नॉर्मली बनते रहते हैं, और अगर मान लो एंटीबॉडी ज्यादा बन रहे हैं या कुछ सस्पिशियस एंटीबॉडी बन रहे हैं, तब इस टेस्ट से पता लगता है कि हाँ बॉडी में कुछ वायरल इन्फेक्शन है जिस कारण से इस तरह के एंटीबॉडी बन रहे हैं। यही रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट है। अब इससे क्या हुआ, कई बार क्या होता है किसी व्यक्ति के अंदर कोरोना इन्फेक्शन तो है, वायरस तो है, बट उसकी बॉडी अभी बॉडी एंटीबॉडी नहीं बना रही है, तो उसका टेस्ट किया गया निगेटिव आया, लेकिन उसकी बॉडी में एंटीबॉडी नहीं बन रहे थे तो टेस्ट निगेटिव आया, किसी दूसरे के वो टच में आया उसमें चला गया तो उसको कोरोना हो गया। तो इस पे क्या हुआ, कई बार देखा गया कुछ लोगों के कोरोना निगेटिव आने के बाद रिपोर्ट बाद में कोरोना पॉजिटिव आई है। तो ये टेस्ट में रिपोर्ट तो दो से तीन घंटे में आ जाती है, लेकिन बहुत ज्यादा रिलायबल नहीं है ये रिपोर्ट, इसलिए सरकार जो है बच रही थी इससे। ठीक बात होगी, मैंने आपको दोनों टेस्ट बता दिए, एक आरटीपीसीआर टेस्ट भी बता दिया और एक रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट भी बता दिए। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी, आपका टाइम खराब होगा।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह किस देश की राजधानी मॉस्को में पिचहत्तरवें ऐतिहासिक विक्ट्री परेड में हिस्सा लेंगे? देखिए, अभी हमने बताया था रूस में लेंगे। रूस 24 जून को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में विक्ट्री डे मना रहा है, तो भारत के रक्षा मंत्री उसमें हिस्सा लेंगे। ठीक हो गई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं मैं। क्या हाल ही में किस देश ने विदेशी पर्यटकों पर प्रतिबंध लगा दिया है? देखिए, अभी स्पेन ने लगा दिया विदेशी पर्यटकों पर प्रतिबंध, हटा दिया स्पेन ने। इससे पहले जापान ने भी हटाया था, अब स्पेन ने भी हटा दिया। विदेशी पर्यटकों को आप जानते हैं कोरोना की वजह से बिल्कुल लॉकडाउन कर दिया गया था, कंट्री में बाहर से आना जाना, फ्लाइट सब बंद कर दी गई थी। स्पेन अब कंट्रोल करके धीरे धीरे अब खोल रहा है, अनलॉकिंग की तरफ जा रहा है, तो इसलिए वहां पर विदेशी पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। चलिए नेक्स्ट पे चल रहा हूँ। ओफो, वीडियो खत्म हो गई। चलिए, इतनी मुलाकात थी हमारी तुम्हारी। आप पढ़िएगा, खूब पढ़िएगा, खूब अच्छे से पढ़िए, समझिए, कोई दिक्कत हो तो मुझे कमेंट करिएगा। ठीक है, टेक केयर, ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए। Thank you.